Hello friends, welcome back to my YouTube channel with another video. आज मैं रेसिपी के साथ साथ कुछ शेयर करना चाहती हूँ। फर्स्ट टाइम जब मेरा पति मेरे ऊपर हाथ उठाया था, तब मैं अपनी माँ को कॉल करके बोली थी, माँ संजय मेरे को थप्पड़ मारे हैं। किचन में खाना बना रही थी और दरवाज़ा ठोकने का आवाज़ सुनाई नहीं दिया था। बाद में जब दरवाज़ा खुले, गुस्सा से संजय मेरे को थप्पड़ मारे, दरवाज़ा खुलने में लेट हुआ था बोल के। मेरा माँ मेरा बात सुन के जवाब दी थी, मारा है तो क्या हुआ, थोड़ा सा एडजस्ट करने को सीखो। दामाद दिन भर बाहर में काम करके घर में आए और तुम टाइमली दरवाज़ा नहीं खुला, गुस्सा से एक थप्पड़ दिया तो क्या हुआ, जो हो गया सो हो गया, तुम कैसा है बोलो। मैं हंस कर उत्तर दी हूँ, अच्छा हूँ। दोबारा जब मारे तब पापा को कॉल करके बोले, पापा संजय मेरे को मारे थे, वो मेरे को सुबह छः बजे उठाने के लिए बोले थे, लेकिन हम टाइमली उठा नहीं पाए बोल के वो आज मेरा बाल खींचकर मारे। मेरा बात सुनकर मेरा पापा मेरे को बोले, पति एक ठो काम दिए थे और तुम टाइमली नहीं कर पाया, तुम्हारा माँ होती तो शायद रात भर जाग के बिना सोए मेरे को सुबह छः बजे उठा देती। सुनो, शादी के बाद पति अपनी पत्नी को थोड़ा सा धमकाएगा, यही स्वाभाविक है। पति का काम सब थोड़ा सा मन दे के करने का कोशिश करो और थोड़ा सा एडजस्ट करने को सीखो। और तुम कैसा है बोलो। हम मुस्कुरा कर जवाब दिए, बहुत अच्छा हूँ। बालकनी में थोड़ा सा टहल रहे थे तब मेरा पति घर में आए, मेरे को बहुत गंदा बात में गाली गलौज किए। बोले, दिन भर घर में नहीं रहता हूँ और तुम बालकनी में जाकर मोहल्ला का लड़का के साथ नौटंकी मारती है। हम जब घर में घुसे तब देखे थे तुम बालकनी में टहल रही थी और मोहल्ला का दो ठो लड़का रास्ता से तुमको देख के शीश मार रहा था, फिर भी तुम बालकनी में ही खड़ी थी। तब हम सिर झुका के बोले, ख्याल नहीं किए थे। मेरा पति तब गुस्सा से बोले, तुम्हारा तो उधर ख्याल नहीं रहेगा, लड़का सब तुमको देख के शीश मारेगा, वो तो तुमको अच्छा ही लगेगा ना, गंदी लड़की कहीं का। यही बोल के मेरा पति मेरे को धक्का मारकर चल गए। मैं तब सोची थी, मेरा दुख तकलीफ मेरा मामी पापा कोई नहीं समझे, शायद मेरा भाई समझ जाएगा। तब भैया को कॉल किए और भैया कॉल रिसीव करने के साथ साथ उधर से सुनाई दिया, भाभी रो रही थी। और भैया चिल्ला कर बोल रहा था, बिल्कुल रोने का आवाज़ सुनाई नहीं देना चाहिए, अगर कभी देखे घर से बाहर जाने का तब पैर तोड़ के रख दूंगा। मैं तब कॉल काट दी। जिसको कॉल किए थे अपनी दुख तकलीफ बताने के लिए, वही तो दूसरा घर का लड़की को घर से बाहर जाने का अपराध में पैर तोड़ के घर में रखना चाहता है। असल में लड़की का जन्म ही हुआ है शायद मार खा के एडजस्ट करने का। बहुत दिन बाद मेरा मामी पापा मेरे को देखने आए और मेरा मामी मेरे तरफ देख के बोली, क्या हुआ तुम्हारा सिर पे क्या चीज़ का दाग है? मैं हंस कर उत्तर दी हूँ, कुछ नहीं माँ, बाथरूम में गिर कर चोट लगा था, ये उसी का दाग है।
मामी पापा मेरा घर में दो दिन था, जिस दिन जाएंगे उसी दिन दरवाजा के सामने खड़ा होकर बोल रही थी, माँ मैं एडजस्ट करने को सीख गई हूँ। ये जो सिर पे दाग देख रहे हो ना, ये बाथरूम में गिर कर नहीं हुआ है, आपका दामाद प्यार से फुलझड़ी से मार के बना दिए हैं। फिर भी देखें हम कितना अच्छा एडजस्ट कर लिए। माँ रोकर बोली, ये बात तुम मेरे को पहले क्यों नहीं बोली? हम मुस्कुरा कर बोले, बोलते तो क्या होता माँ, वही तो बोलती एडजस्ट करने को, और दोष होता मेरा। माँ आपका दामाद बाहर में काम करते हैं और हम क्या घर में दिन भर बैठे रहती हूँ, हम भी तो घर में काम करती हूँ, फिर भी आपका आंखों में आपका दामाद का मेहनती दिखाई दिया और आपका लड़की का मेहनत दिखाई नहीं दिया। पापा की तरफ देखकर बोले, पापा मैं तो कोई अलार्म घड़ी नहीं हूँ कि ठीक टाइम में उठ जाऊँ, मैं भी एक इंसानी हूँ। दिन भर काम करके जब थक जाती हूँ और जब बिस्तर में जाती हूँ तब सो जाती हूँ। आप मेरा नींद को ही अन्याय मान लिए, लेकिन आपका दामाद जो मेरे को मारे वो आप अन्याय नहीं माने। मामी पापा मेरे को कुछ बोलने के बोलने को चाह रहा था, लेकिन हम वो लोग को कुछ बोलने का मौका ही नहीं दिए, दरवाज़ा बंद कर दिए। लड़की हूँ इसलिए एडजस्ट करने को सीख गई हूँ। शायद हम लोग का लड़की का ज़िंदगी इसी तरह बीत जाता है, एडजस्ट करते करते हम लोग ज़िंदगी जी लेते हैं।